आज के वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे very very important topic that is how to write theory papers. बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ऑलमोस्ट सभी स्टूडेंट को ये क्वेश्चन होता ही है कि sir how many points for short notes, अगर वो पाँच मार्क का है तो कितना पॉइंट्स लिखना है, अगर वो दस मार्क का है या पंद्रह मार्क का क्वेश्चन है तो उसमें कितना पॉइंट्स लिखना है। ये भी क्वेश्चन होता है कि सर शॉर्ट नोट के लिए कितना पेज लिखें और लॉन्ग आंसर्स के लिए कितना पेज लिखें। फिर उसके बाद कंक्लूजन्स कैसे लिखना है, कैसे पेन पेंसिल्स का कैसे मतलब पेन का यूज़ करना है पेंसिल्स का डायग्राम्स के लिए, और कुछ सैम्पल पेपर्स जो मैंने यहाँ पे रखे हैं जो आपको समझाने के लिए, एक्सप्लेन करने के लिए कि किस तरीके से आपको लिखना है theory papers. ठीक है, तो सबसे पहले वन बाय वन क्वेश्चन हम लोग जाएंगे और फिर उसके बाद डिटेल में डिस्कस करेंगे। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो don't forget to share with your friends, उसका भी जो है हेल्प हो जाएगा। और I am sure ये वीडियो देखने के बाद आप theory papers में कभी फेल नहीं होंगे। So make sure video last तक जरूर देखिए। पहला है how many points for short notes. अब देखिए यूजुअली जो यूनिवर्सिटी का, Mumbai university का मैंने खुद इकोनॉमिक्स का पेपर चेक किया है, तो अब यहाँ पे जो है शॉर्ट नोट्स के लिए जैसे मान लीजिए फाइव मार्क्स का है, ठीक है, अब फाइव मार्क्स का है तो आप ऐसा अज्यूम करके चलिए कि एटलीस्ट आपके एक्सप्लेनेशन में सिक्स पॉइंट होना चाहिए। कितने पॉइंट्स होने चाहिए? सिक्स पॉइंट्स, और विथ मीनिंग, मतलब आपका जो है इसमें मीनिंग भी आ जाएगा, या इंट्रोडक्शन बोल सकते हो या डेफिनेशन बोल लीजिए, ठीक है। तो विथ मीनिंग या डेफिनेशन, मीनिंग लिख रहे हो तो डेफिनेशन एग्जाम कर सकते हो, डेफिनेशन लिख रहे हो तो मीनिंग आप अंदर लिखो, ठीक है। सिक्स पॉइंट होना चाहिए। तो ये कितने फाइव मार्क्स का है। अब यहाँ पे ये भी क्वेश्चन होता है कि शॉर्ट जो लॉन्ग आंसर्स है या शॉर्ट आंसर्स है उसके लिए कितने पेजेस होने चाहिए। तो देखो जो शॉर्ट नोट्स होता है अगर आपका एक पेज में भी आ जाता है तो क्वालिटी आंसर आपका है तो ठीक है, कोई बात नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं। अगर आपका max to max one and half page में आ जाता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन आप तीन पेज मत लिखिए शॉर्ट नोट्स, ठीक है, one and half that is enough for five marks. Okay, so I hope आपको समझ में आ गया कि फाइव मार्क्स के लिए कितना लिखने का। अब अगर दस मार्क का क्वेश्चन आता है, टेन मार्क्स का, तो उसके लिए कितने पॉइंट्स लिखने का, तो उसके लिए आप टेन पॉइंट्स के लिए आप अज्यूम करके रखो कि जो टू मार्क्स होगा वो आपके इंट्रोडक्शन में हो जाएगा। इंट्रोडक्शन बेसिकली आपका मीनिंग हो सकता है, उसमें डेफिनेशन हो सकता है, ठीक है, उसके ऊपर जाएगा। फिर उसके बाद जो है आपका एट मार्क्स जो है वो आपके पॉइंट्स एक्सप्लेनेशन पे जाएगा, मतलब ओवरऑल आपने किस तरीके से एक्सप्लेनेशन किया है, किस तरीके से प्रेजेंट किया है उसमें जाएगा, प्लस आपने सही लिखा है रॉन्ग एक्सप्लेनेशन लिखा है वो भी मैं आगे चल के बताऊंगा, तो वो कैसे लिखा है उसके ऊपर डिपेंड है। तो अब ये एट, एट मार्क्स है, तो अब जो ये टेन मार्क्स में से दो मार्क्स तो इंट्रो पे चला गया, इंट्रोडक्शन पे चला गया, एट मार्क्स जो है वो पॉइंट आपका एक्सप्लेन किया, तो मैक्स टू मैक्स जो है आप नाइन पॉइंट्स लिखिए। क्या मैंने बोला? ज़्यादा से ज़्यादा नाइन पॉइंट, कम से कम आप जो है आठ पॉइंट लिख सकते हो, इवन छः पॉइंट भी आप लिख सकते हो अगर आप क्वालिटी आंसर्स लिख रहे हो तो।
ठीक है, ये कैसे आप छः पॉइंट्स लिख सकते हो वो आगे चल के मैं बताऊंगा, डोंट वरी। तो आपको ये दोनों क्वेश्चंस, तीनों क्वेश्चन कवर हो गया। हाँ, कितने पेजेस लिखना है, तो अगर आप टेन मार्क्स का क्वेश्चन है या फिफ्टीन मार्क का क्वेश्चन है तो आप ऐसा अज्यूम करके चलो कि एटलीस्ट जो है आपका थ्री पेजेस कवर हो जाएगा। अगर आप क्वालिटी आंसर्स लिख रहे हो दस मार्क्स का तो टू एंड हाफ पेजेस, मतलब ढाई पेज में जो है आपका कवर होना चाहिए। One side, second side and third, ऐसा हाफ में कंप्लीट करो, दैट्स इट। तो ये अगर लॉन्ग आंसर तो थ्री पेजेस, ये क्वालिटी आंसर्स लिखते हो उसके बेस में मैं बता रहा हूँ, राइट। अब मेन चीज़ क्या होता है, लिखना कैसे है, और सबसे इंपॉर्टेंट आपके theory papers में कंक्लूजन होना चाहिए at the end of the explanation, right. और कैसे आप स्कोर करना है पेंसिल्स और सैम्पल पेपर्स, ये मैंने लिखा ताकि मैं ये पॉइंट्स समझाऊँ आपको, भूल ना जाऊँ एक्सप्लेन वीडियो रिकॉर्ड करते समय, <laughs> ठीक है। चलो, सबसे पहले कैसे लिखना theory papers में मैं आपको बता देता हूँ, फिर उसके बाद एग्जाम्पल्स लेके अपन समझेंगे। देखिए, जब भी आप theory papers लिख रहे हैं, चाहे वो फाइव मार्क्स का लिखें या फिर टेन मार्क्स का लिखें या फिफ्टीन मार्क का लिखें या इवन ट्वेंटी मार्क्स का लिखें, तो आपका सबसे पहले या तो इंट्रोडक्शन होना चाहिए, या तो मीनिंग, या तो डेफिनेशन। आप इंट्रोडक्शन हेडिंग दे के उसमें मीनिंग और डेफिनेशन दोनों लिख सकते हो, ठीक है, या फिर मीनिंग दे के मीनिंग लिख के उसमें मीनिंग लिखिए और फिर डेफिनेशन का हेडिंग दे के आप उसमें डेफिनेशन लिखिए, right. But mostly long answers में मैं प्रेफर करता हूँ कि इंट्रोडक्शन लिखो। इंट्रोडक्शन में जो है पॉइंट वाइज, जैसे मान लीजिए ये मैंने एक डॉट डेट दिया, अब यहाँ से मैंने लिखना स्टार्ट किया, क्या लिख रहा हूँ मैं, मीनिंग लिख रहा हूँ, ठीक है, मीनिंग लिख रहा हूँ यहाँ पे। चलो मैं एक लाइन और ज़्यादा मेरा मीनिंग है तो यहाँ पे तो एक पॉइंट क्या हो गया, मीनिंग हो गया। अब सेकेंड पॉइंट में क्या करूँगा, यहाँ पे डेफिनेशन लिखूंगा। अगेन स्टार्ट हुआ, स्टार्ट हुआ, स्टार्ट होके यहाँ पे ख़त्म हो गया। तो अब ये दो पॉइंट कितना अच्छा लिख रहा है, आप सोचो ऐसा पेपर रहेगा तो इट विल लुक गुड, ठीक है, बहुत अच्छा इम्पैक्ट करेगा एक्सप्लेनेशन में। तो इस तरीके से जो आपका इंट्रोडक्शन होना चाहिए, राइट। तो इसको मैं रफ करता हूँ। सो आई होप आपको समझा होगा। इंट्रोडक्शन होने के बाद आपको क्या करना है, माइंड मैप और डायग्राम्स ड्रॉ करना है। अगर मेरे पुराने लेक्चर्स अगर आपने देखे रहेंगे, देखो इसमें, फिर यहाँ पे देखो माइंड मैप, फिर उसके बाद जो है यहाँ पे देखो मैंने यूज़ किया है, मतलब हर जगह मैंने ऑलमोस्ट सारे एक्सप्लेनेशन में मैंने माइंड मैप यूज़ किया है। यहाँ पे देखो मैंने माइंड मैप बनाया, फिर उसके बाद जो है स्टेचुरी का यहाँ पे देखो मैंने माइंड मैप बनाया। तो ऑलमोस्ट जितने भी लेक्चर्स मैंने बनाए उसमें माइंड मैपिंग का बताया। तो अगर आप वीडियो नहीं देखें तो आप देख लीजिए, और आप जो है वेबसाइट पे भी जाके चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। वेबसाइट जो रहेगा उसका मैं डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। तो ये माइंड मैप आप ड्रॉ कीजिए। तो अब जब माइंड मैप आप ड्रॉ करोगे कैसे आपको पता चल गया, तो उससे क्या होगा कि आपका जो पेपर होगा वो क्वालिटी प्लस क्वांटिटी दोनों बढ़ाएगा, ठीक है। जैसे मैं अज्यूम करता हूँ कि एक पेज ले लिया मैंने, ठीक है, दिस इज़ वन पेज, ठीक है। अब आपने यहाँ पे जो है आंसर्स लिखना स्टार्ट किया, ठीक है। यहाँ पे ऊपर वाला जो हेडिंग होता है तो यहाँ पे आप हेडिंग दे दीजिए, जैसे क्वेश्चन नंबर टू हो गया, क्वेश्चन नंबर थ्री हो गया, ठीक है। क्योंकि ये मिडल में हेडिंग देना ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी टाइम क्या होता है जो पेपर चेक करते हैं हम तो हमको पता ही नहीं होता है कि कौन से क्वेश्चन का आंसर लिखा है स्टूडेंट ने, राइट। तो मिडल में हेडिंग दे दी है, यहाँ पे भी हेडिंग दे दी है, कोई दिक्कत बात नहीं, ठीक है। ऊपर वाला जो एरिया रहेगा यहाँ पे मार्क्स का एरिया रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप आंसर्स लिख रहे हैं, तो आपने आंसर जैसे मैंने बताया कि सर डॉट लिखा, फिर आपने मीनिंग एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। फिर दूसरा डॉट लिखा, फिर आपने मीनिंग एक्सप्लेन कर दिया, ठीक है। फिर यहाँ पे ख़त्म हो गया। अब जो है आपने ये क्या ड्रॉ किया, माइंड मैप। तो आप समझिए कि आपने माइंड मैप यहाँ पे पॉइंट्स का एक्सप्लेनेशन कर दिया। अब आप माइंड मैप आप खुद से भी ड्रॉ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पे आपने जो है पॉइंट्स के लिख दिया, अलग-अलग पॉइंट्स थे। तो अब ये माइंड मैप कैसे ड्रॉ करना है वो मेरा नोट्स देख लीजिए वेबसाइट पे, उससे आपको इजीली समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये माइंड मैप आपने ड्रॉ कर दिया। तो अब आपका एक पेज भर जाएगा। ये नीचे का एक लाइन जो है फर्स्ट, यहाँ से जो है आप एक पॉइंट लिख दीजिए और ये पॉइंट का एक्सप्लेनेशन ख़त्म करके नेक्स्ट पेज पे जाइए। तो इससे क्या होगा कि एक बहुत अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट करेगा एक पेपर चेकर के ऊपर, ठीक है। जब हम चेक करते हैं तो बहुत पॉजिटिव इम्पैक्ट करता है। तो ये आपका माइंड मैप हो गया। फिर पॉइंट का एक्सप्लेनेशन। अब यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अब मान लीजिए कोई ऐसा क्वेश्चन है जिसके अंदर दस पॉइंट है, तो आप क्या कीजिए, माइंड मैप के अंदर दस पॉइंट लिखिए। माइंड मैप के अंदर जो है दस पॉइंट आप लिख दीजिए, डायग्राम के अंदर दस पॉइंट आप बता दीजिए, लेकिन जब आप एक्सप्लेन करेंगे तो आप सिक्स पॉइंट का ही कीजिए। तो इससे क्या होगा कि आपका पॉजिटिव होगा। लाइक एग्जामिनर को आपने बता दिया कि सारे पॉइंट्स आपने सिक्स पॉइंट एक्सप्लेन किए, so ultimately you will be getting more than, अगर टेन मार्क्स का है तो eight out of it's like ten out of ten तो नहीं मिलेगा, बट टेन आउट ऑफ नाइन मिल सकता है, क्योंकि उसमें ग्रामेटिकली मिस्टेक भी वहाँ पे चेक करते हैं बहुत सारे। जब चेक करते हैं हम लोग खुद तो चेक करते हैं, मतलब देखते हैं कि कैसा एक्सप्लेनेशन है। फिर एटलीस्ट अगर जिसका बहुत अच्छा परफेक्ट लिखा है तो उसको टेन आउट ऑफ टेन भी मिल सकता है, या मिनिमम नाइन तो मिल ही जाएगा आराम से, ठीक है। आपके राइटिंग के ऊपर मार्क्स नहीं कटता है, सिर्फ आप इस तरीके से लिखो जिससे जो पेपर चेकर है उसको रीड करने, रीडेबल होना चाहिए, ठीक है। काफ़ी लोगों का राइटिंग जो है वो थोड़ा सा कटपिट होता है, ठीक है, आगे पीछे होता है, कटपिट आप मत करो, प्रॉपर इस तरीके से लिखो जिससे रीड कर सके सामने वाला, ठीक है, पेपर चेकर। सो ये पॉइंट का एक्सप्लेनेशन। तो मैंने यहाँ पे जो बताया था कि सिक्स पॉइंट कैसे आप लिख सकते हो, तो आप डायग्राम में सारे पॉइंट दिखा दो, लेकिन एक्सप्लेन क्या इतना करोगे, सिर्फ और सिर्फ सिक्स पॉइंट क्या सेवन पॉइंट का कर लो, ठीक है। अब सबसे मेन इंपॉर्टेंट था कंक्लूजन क्या लिखना। तो जो आपने मीनिंग में लिखा है ना, इंट्रोडक्शन के मीनिंग में क्वेश्चन को ही घुमा के मीनिंग का वर्ड लिख के आप कंक्लूड कर सकते हो, दैट्स इट. अगर आपका इंग्लिश बहुत अच्छा है तो फिर जो है आप खुद से भी बना के लिख सकते हो, ठीक है। और बाकी अगर नहीं समझ में तो मीनिंग का ही एक दो लाइन उठा के नॉर्मल एक कंक्लूजन एक टाइप का सेंटेंस फ्रेम करके कर दो कि हाँ ये कैपिटल मार्केट है, तो कैपिटल मार्केट जो होता है वो फंड्स प्रोवाइड करता है, ठीक है, लॉन्ग टर्म मीडियम टर्म के लिए, जो इकॉनमी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस तरीके से आप कंक्लूड कर सकते हो, ठीक है। एनईपी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी के बारे में अगर कंक्लूड कर रहे हो तो new economic policy has like example दे रहा हूँ मैं, ठीक है, कि new economic policy as introduced in 1991, it impact on like it has positive impact on Indian economy and like my economics is stabilized, they like there are many reforms which is very good for the our country. आप ऐसा खुद का एक नॉर्मल इंग्लिश लैंग्वेज क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। हाई फाई लैंग्वेज मैं बोल भी नहीं रहा हूँ, एकदम सिंपल लैंग्वेज, ठीक है, आपका लैंग्वेज उसी तरीके से क्या कर रहे हो आप लिख सकते हैं। ओके, सो आपको समझ में आ गया, ठीक है। अब ये राइट क्वेश्चन प्रॉपरली, तो ये मैंने बताया ना कि हमेशा क्वेश्चन क्या करना, ये राइट साइड में लिखते हो। अभी देखो ये एग्जांपल देता हूँ, अब यहाँ पे क्वेश्चन लिखा है, अब यही क्वेश्चन अगर यहाँ पे लिख दिया क्वेश्चन नंबर टू, तो ये क्या हो जाएगा, ईजिली समझ में आ जाएगा एग्जामिनर को। एक क्वेश्चन कौन का क्वेश्चन नंबर टू का यहाँ पे ए लिखा है तो ए लिख दीजिए, अगर यहाँ पे बी लिखा है तो यहाँ पे बी लिख दीजिए, और यहाँ पे भी आप लिख दीजिए, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन ये मिडल में लिख दिया जिससे हमको समझ में आ जाए, ठीक है, जिससे हमको क्या समझ में आ जाए कि किस कौन सा क्वेश्चन का आंसर लिखा है, ठीक है। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी है। फिर कीवर्ड्स, अब क्या होता है कि जब मैं एक्सप्लेन करता हूँ, जैसे मान लीजिए मैं एक दिखाता हूँ, देखो ये कीवर्ड है, ये पॉइंट का एक्सप्लेनेशन कीवर्ड है, इसका आप यूज़ करें जब भी आप एक्सप्लेन करें ना, तो आप ये कीवर्ड्स जो होते हैं मेनली एक एक सेंटेंस एक एक लाइन के, ये कीवर्ड्स आप यूज़ कर सकते हैं एक्सप्लेनेशन में, राइट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चीज़ में, ठीक है। उसके बाद जो है कीवर्ड हो गया। अब जो है एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है कि ये पेंसिल और पेन वाला मैंने इसलिए लिखा है कि जैसे मान लीजिए आप ये आंसर्स लिख रहे हो, ठीक है, आपने इंट्रोडक्शन लिया, अब ये डायग्राम्स जो आपने बनाया है तो ये डायग्राम्स क्या आप पेन से बना सकते हो या पेंसिल से बनाने का, आपकी मर्जी। आपको पेन से ड्रॉ करना है पेन से ड्रॉ कीजिए, आपको पेंसिल से ड्रॉ करना है आपको पेंसिल से ड्रॉ कीजिए, कोई भी ऐसा कोई रूल नहीं है कि पेंसिल से ड्रॉ करना है या पेन से ड्रॉ करना है, आपके ऊपर है। पेन से ड्रॉ करेंगे तो बहुत अच्छा है क्योंकि पेपर स्कैन होता है तो उसमें आ जाएगा। अगर पेंसिल से करोगे तो अगर वो हाईलाइट नहीं होगा तो स्कैन कम हो जाएगा, दिखेगा नहीं, ब्लर हो जाएगा, ठीक है। तो आप पेन का यूज़ कीजिए मोस्टली, ठीक है, डायग्राम ड्रॉ करने के लिए। इसके लिए मैंने ये पॉइंट लिखा था, ये वर्ड, ठीक है, पेंसिल पेपर। अब ये सैम्पल पेपर आ गया, चलो अब ये दो पेपर है, ठीक है, जिसको मैं रफ कर देता हूँ ताकि आपको समझ में आए सारी चीज़ें, ठीक है। अब देखो सेम क्वेश्चन है, जैसे discuss the role of social infrastructure and social infrastructure related to health. यहाँ पे एजुकेशन है, यहाँ पे हेल्थ है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन क्या है, मिसिंग है, यहाँ पे इंट्रोडक्शन नहीं है, डायरेक्टली डायग्राम है। यहाँ पे इंट्रोडक्शन है, यहाँ पे डायग्राम है। हालांकि ये इंट्रोडक्शन रॉन्ग है, <laughs> पेपर स्टूडेंट ने ही लिखा है तो मैंने आपको समझाने के लिए लिया है, ठीक है। आई नो ये रॉन्ग है क्योंकि यहाँ पे लिखा है, ठीक है, आप बाद में पढ़ लीजिएगा इस पॉज करके, बट ये रॉन्ग है, ठीक है।
तो लेकिन यहाँ पे इंट्रोडक्शन हेडिंग देके आपने इंट्रोडक्शन लिखा, फिर डायग्राम ड्रॉ किया। अब यहाँ से पॉइंट बचा, आप एक पॉइंट का एक्सप्लेन कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो ये एक करेक्ट फॉर्म है। ये जो है यहाँ पे इंट्रो मिसिंग है, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट है कि दो मार्क्स एक मार्क्स आपको इजीली मिल जाए। हाँ, इन्होंने मीनिंग क्या है नीचे लिखा है, तो ये मीनिंग क्या होना चाहिए, ऊपर होना चाहिए। क्या होना चाहिए, ऊपर। फिर उसके बाद डायग्राम होना चाहिए, पहले डायग्राम नहीं होना चाहिए, पहले मीनिंग होना चाहिए फिर डायग्राम होना चाहिए, क्योंकि आप इसी पेज पे ही, हाफ पेज पे ही इंट्रोडक्शन और डायग्राम दिखा रहे हो, तो फिर पेपर चेकर जो होता है वो ईजिली समझ में आ जाएगा उसको, ठीक है। सो आप मीनिंग पहले लिख सकते हैं। ओके, सो आई होप आपको समझा होगा कि जो सिंपल्स देख के मैंने बता रहा हूँ सिंपल पेपर्स का। अब एक नॉर्मल पेपर्स किस तरीके से कितने पेजेस का होता है वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ थोड़ा सा। जैसे मान लीजिए यहाँ पे नेशनल एग्रीकल्चर पॉलिसीज़ के बारे में, ठीक है, ये यहाँ पे भी क्या है, इंट्रोडक्शन मीनिंग है, इंट्रोडक्शन गायब है, ठीक है, लेकिन डायग्राम है। अब ये डायग्राम में बहुत सारे पॉइंट है, लेकिन एक दो तीन चार ऑलमोस्ट सारे पॉइंट इन्होंने एक्सप्लेन किया, ठीक है, ऑलमोस्ट सेवन पॉइंट्स एक्सप्लेन किया। तो ये लॉन्ग आंसर्स जो टेन मार्क्स के हैं इसके लिए इनफ है। लेकिन यहाँ पे अगर इन्होंने इंट्रोडक्शन लिखा होता तो वो थर्ड पेज पे चला जाता था, ठीक है, वो थर्ड पेज पे जाता था और थर्ड पेज पे कंक्लूजन भी आप लिख सकते थे, राइट। तो टेन मार्क्स के लिए three pages is enough, three pages बहुत ज़्यादा है, कोई प्रॉब्लम नहीं थ्री पेजेस। अगर फिफ्टीन मार्क का है तो फिर आप थोड़ा सा एक दो पेज का और सोच सकते हैं, ठीक है, but three pages that is enough for ten marks, ठीक है, ज़्यादा मत उस टाइम क्वालिटी पे क्वालिटी पे इम्पैक्ट करो, ठीक है। सो आई होप आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप कीवर्ड्स यूज़ कीजिए, जो चीज़ें मैंने बताया कि जो सेंटेंसेस होते हैं, कीवर्ड्स होते हैं मेन मेन, उस पॉइंट का मीनिंग क्या हो, कीवर्ड्स का यूज़ करें एक्सप्लेनेशन के टाइम पे, कंक्लूजन कैसे लिखना वो भी मैंने बताया, ये क्वेश्चंस जो है प्रॉपरली लिखना वो भी मैंने आपको बता दिया कि जैसे यहाँ पे क्वेश्चन ये लिखा है यहाँ पे, तो ये आप यहाँ पे भी लिख सकते हो क्वेश्चन नंबर टू का भी। तो इससे क्या होगा, एग्जामिनर को डायरेक्टली समझ में आ जाएगा, राइट। सो आई होप आपको वीडियो जो है पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर हाँ तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को एक लाइक कर दीजिए अगर आपको वीडियो पसंद आया, और एक फीडबैक भी दे सकते हैं। अगर आपके कुछ और टॉपिक्स पे वीडियो चाहिए तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।